दोस्तों फिर से एक बार आप लोगों को स्वागत है जे पी एस सी विद अमन की क्लास में। यह क्लास सेमेस्टर थ्री वाले स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल रहेगा जिनका core six political science है। I hope यह क्लास आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, प्लेटो के साम्यवादी धारणा की विवेचना कीजिए। ठीक है, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को मैं बता दूं, सबसे पहले आप लोगों को परिचय से आंसर को स्टार्ट करनी चाहिए। और हम थोड़ा इन्फॉर्मेशन वाली बात बता दें कि यह हमारा core six का लास्ट क्वेश्चन है जो आप लोगों को अच्छा से देखना चाहिए। ठीक है, ये एग्जाम में आ सकता है। चलिए हम इस क्वेश्चन के आंसर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, प्लेटो का मानना है कि आदर्श राज की स्थापना में तीन बाधाएं मतलब तीन बाधाएं आ सकती है। वो पहला अज्ञान, निजी संपत्ति व निजी परिवार है। ठीक है, मतलब साम्य मतलब आदर्श राज बनाने के लिए तीन प्रॉब्लम आ सकता है, तो ये तीनों प्रॉब्लम को याद कर लेना है और लिखना है परिचय में। ठीक है, आगे देखिए, इन बाधाओं को दूर करने के लिए प्लेटो ने शिक्षा का सिद्धांत व साम्यवादी व्यवस्था का प्रावधान किया। तो इसी तीन प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए प्लेटो जी थे वह शिक्षा और साम्यवादी का क्या प्रावधान लाए थे। ठीक है, अज्ञान को तो शिक्षा द्वारा दूर किया जा सकता है, मतलब अज्ञान जो प्रॉब्लम है उसको शिक्षा द्वारा दूर किया जा सकता है, लेकिन निजी संपत्ति परिवार की संस्था का लोप करने के लिए वह जिस व्यवस्था का समर्थन करता है वह साम्यवाद के नाम से जानी जाती है। मतलब संपत्ति, निजी संपत्ति की जो प्रॉब्लम है इसको ख़त्म करने के लिए ये साम्यवाद का सिद्धांत लाए थे। कौन? तो प्लेटो जी। याद रखना, इत, इतना आप लोग परिचय लिख दीजिए साम्यवाद पे तो आप लोगों को अच्छा मार्क्स मिलेगा। ठीक है, परिचय यहाँ पर ख़त्म कर दीजिए। उसके बाद हम आप लोगों को बता देते हैं नेक्स्ट। अब आप लोग स्टार्ट कर दीजिए प्लेटो के साम्यवाद का स्वरूप। क्या कर दीजिए, नेक्स्ट पॉइंट में प्लेटो के साम्यवाद का स्वरूप लिखना स्टार्ट कर दीजिए। इसमें देखिए किस तरह से लिखना है। देखिए, प्लेटो का साम्यवाद का जो रूप है वो आधुनिक साम्यवाद की तरह आर्थिक और सामाजिक ना होकर राजनीतिक मानना है। वो मतलब आर्थिक नहीं माने हैं ना आधुनिक माने हैं। ठीक है, वो क्या माने हैं, अपने वो सम राजनीतिक माना है। क्या माना है? राजनीतिक यानी पॉलिटिक्स। ठीक है, उसने आर्थिक एवं सामाजिक शोषण की समाप्ति तथा समाज में आर्थिक एवं सामाजिक समानता और न्याय की स्थापना हेतु नहीं बल्कि शासक और सैनिक वर्ग के लोगों को भ्रष्टाचार से मुक्त करने तथा उन्हें चरित्रवान एवं सैनिक वर्ग के परिवार तथा संपत्ति के मोह से मुक्त करने की व्यवस्था है। मतलब साम्यवादी व्यवस्था जो है एकदम से आपको बता दें, जो शासक होगा या सैनिक वर्ग होगा उनके लिए संपत्ति से दूर करना है या परिवार की मोह से दूर करने के लिए ये लाया गया व्यवस्था है प्लेटो के द्वारा। ठीक है, इसका जो है ना बाद में बहुत ज़्यादा आलोचनाएं भी होती है। आगे देखिए हम आप लोगों को बताएंगे, तो इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट पॉइंट याद रखिएगा। ये जो साम्यवादी जो विचार होता है, ठीक है, ये आपको एकदम से याद रखना कि ये शासक और सैनिक के लिए ही लाया गया विचार था, ठीक है, संविधान था, सिद्धांत था, सॉरी, ठीक है, सिद्धांत था, ठीक है, याद रखना है। अब देखिए हम आप लोगों को बताएंगे प्लेटो का जो साम्यवाद था ये दो भागों में विभाजित था। पहला क्या था, देखिए संपत्ति संबंधी साम्यवाद, दूसरा था परिवार संबंधी साम्यवाद या स्त्री या पत्नियों का साम्यवाद, मतलब पत्नी पर भी साम्यवाद लगाया था कौन, प्लेटो जी। देखिए अब हम एक एक करके दोनों को वर्णन करेंगे। देखिए सबसे पहला है संपत्ति संबंधी साम्यवाद। इसमें क्या था वो देखिए कि आदर्श राज के संरक्षक वर्ग के लिए, मतलब जो आदर्श राज जो होंगे, अब या, आपको याद ही होगा कि प्लेटो आदर्श राज का ही ज़्यादा रिपब्लिक में अपना लिखे थे, तो उसी को संरक्षण के लिए, मतलब उसी आदर्श राज को बचाने के लिए वो संपत्ति के साम्यवाद की व्यवस्था को लाते हैं, ठीक है, करते हैं। और प्लेटो का कहता है कि उसके पास केवल उतनी ही संपत्ति होगी, मतलब जो व्यक्ति संरक्षक होगा या शासक होगा उसके पास उतना ही संपत्ति होनी चाहिए जितनी जीवन निर्वाहन के लिए जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है। मतलब शासक और संरक्षण के लिए उतना ही संपत्ति उनके पास होना चाहिए। ये आदर्श राष्ट्र में, आदर्श राज्य में ये प्लेटो अपने सिद्धांत में, साम्यवादी सिद्धांत में लिखते हैं, ठीक है। और देखिए इसके अतिरिक्त ना तो उनके पास अपना कोई मकान होना चाहिए ना, और ना कोठार जो उन सबके लिए खुला ना हो, मतलब ना कोठार होना चाहिए। और सामान्य भोजनालय में भोजन करेंगे, मतलब उनके साथ इतना प्रॉब्लम करेंगे कि वो सामान्य भोजनालय में भोजन करेंगे, ठीक है। सैनिकों की तरह डे, डेरों में रहेंगे, मतलब डेरों में रहना मतलब कहने का मतलब रूम लेकर रहेंगे, ठीक है। और इनके लिए सोना चांदी का स्पर्श वर्जित कर दिया, मतलब सोना चांदी ये छू भी नहीं सकते हैं। बताइए संरक्षक करने के लिए अपना आदर्श राज को इतने सारे इतने इतना सभी, मतलब मेन पॉइंट याद रखना है कि ये आदर्श राज को बचाने के लिए ही ये साम्यवादी सिद्धांत को लाए थे, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और ऐसे मुक्त लोग ऐसे मुक्त लोग ही राज्य को संरक्षक करेंगे, मतलब इनके अनुसार है कि जो मुक्त रहेंगे वही राज्य को क्या करेंगे, संरक्षण कर सकते हैं, ठीक है। प्लेटो की साम्यवाद की इस व्याख्या से उसकी निम्नलिखित विशेषताएं स्पष्ट होती है। तो क्या क्या विशेषताएं स्पष्ट होती है, देखिए पहला है कि संपत्ति का साम्यवाद आदर्श राज्य के सभी नागरिकों के लिए नहीं है, सभी नागरिकों के लिए नहीं है, सिर्फ इस संरक्षक वर्ग अर्थात शासक तथा सैनिक वर्ग के लिए। तो हम आपको तो पहले ही बता चुके हैं ये सभी नागरिकों के लिए नहीं है, सिर्फ जो रक्ष सैनिक होंगे या शासक होंगे उसी के लिए है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए वो है प्लेटो का संपत्ति विषयक साम्यवाद भोग का नहीं त्याग का साधना है। मतलब प्लेटो कहने का मतलब संपत्ति का वो भोग नहीं करेंगे, वो त्याग कर त्याग करने जो करेंगे उसी को मतलब साम्यवाद के विचार के अंदर सिद्धांत के अंदर रखते हैं। और ये संरक्षक वर्ग को धन के आकर्षण से मुक्त करने और लोक कल्याण में लाने में रहने के लिए प्रेरित करता है। मतलब ये जो सिद्धांत था, जो संरक्षक वर्ग होगा या शासक होगा, उसको धन से दूर करना है और लोक कल्याण पर ज़्यादा ध्यान देने के लिए लाया गया था यह सिद्धांत। अब देखेंगे हम लोग संपत्ति के साम्यवाद की आलोचनाएं। अब देखिए आलोचनाएं कहाँ कहाँ हुआ था। पहला देखिए, प्लेटो द्वारा प्रतिपादित संपत्ति के साम्यवाद की सबसे कटु आलोचना उसके ही शिष्य अरस्तु द्वारा किया गया था। मतलब अरस्तु ही इसका सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, आलोचनाएं करते हैं। देखिए पहला है पॉइंट, मनुष्य की मौलिक प्रवृत्ति की अवहेलना। आइए मनुष्य की पर जो होता है मौलिक प्रवृत्ति होती है, इसकी अवहेलना कैसे करते हैं प्लेटो। देखिए अरस्तु का कथन है कि संपत्ति के स्वामित्व, ठीक है, की इच्छा प्रत्येक मनुष्य की एक मौलिक प्रवृत्ति होती है। मतलब संपत्ति को जमा करना, संपत्ति को यूज करना, ये सब आदमी का मतलब नागरिक का प्रथम क्या होता है, प्रवृत्ति होता है, ठीक है। लेकिन इसी चीज़ को क्या किए थे सॉरी प्लेटो ने क्या कर दिए थे, मतलब इसके आकर्षण को ख़त्म कर दिए थे या साम्यवादी सिद्धांत के अंदर। तो इस चीज़ की आलोचना करते हैं और बोलते हैं कि लेकिन प्लेटो का संपत्ति साम्यवाद इसकी अवहेलना करता है, तो इसलिए इसको अवहेलना कौन करते हैं, अरस्तु जी आलोचनाएं करते हैं, ठीक है। इनका नेक्स्ट पॉइंट था देखिए, निजी संपत्ति का उन्मूलन सामाजिक संघर्ष को जन्म देना। मतलब उन्मूलन, तो इसमें क्या था कि अरस्तु के अनुसार निजी संपत्ति स्वामित्व के कारण है, आप अभी बता दिए, उसके उपभोग का क्षेत्र स्पष्ट के रूप में निर्धारित होता है। मतलब अपना पैसा रहेगा तो अपना कुछ भी कर सकते हैं, तो ये चीज़ को समर्थन करते हैं अरस्तु, लेकिन प्लेटो नहीं करते थे, इसलिए इसको क्या किए थे, आलोचनाएं किए थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है इनका देखिए, परोपकार की भावना नष्ट हो जाती है। परोपकार की भावना जो होती है क्या होती है, नष्ट हो जाती है। देखिए निजी संपत्ति मनुष्य में परोपकार की भावना को जन्म देती है। अरस्तु कहता है कि जब निजी संपत्ति होगी ही नहीं तो फिर परोपकार की भावना मनुष्य के हृदय में उत्पन्न हो, होना संभव नहीं होगा। मतलब जब मान लीजिए उसका अगर अपना प्रॉपर्टी नहीं, आप अभी समझ सकते हैं, देखिए मान लीजिए सरकारी सामान है और अपना सामान है, तो आप बताइए किसको ज़्यादा अच्छा से अच्छा से रखिएगा, तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको बता दें, आप अपना जो प्रॉपर्टी होगा उसको अच्छे से रखिएगा, जो गवर्नमेंट का होगा वो सार्वजनिक है, सब यूज करता है, इसलिए उसको अच्छा से आप नहीं रखेंगे। इसी तरह इसी चीज़ को यहाँ पे वर्णन किया गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है कि संपत्ति के साम्यवादी व्यवस्था की सभी वर्गों के लिए नहीं है। मतलब जो संपत्ति जो है ये सभी वर्गों के लिए नहीं था, किसके लिए था, प्लेटो समाज में सभी वर्गों के लिए संपत्ति के व्यवस्था नहीं करता है, वो बहुशक उत्पादक वर्ग इससे इससे मुक्त रखता है। मतलब ये केवल जनता के लिए नहीं, जनता के लिए बनाया ही नहीं था, केवल संरक्षक और शासक के लिए ही बनाए थे, ठीक है। तो यहीं पर आप लिख सकते हैं, लास्ट में हम नहीं लिखे, आप लोग लिख दीजिएगा। यही है प्लेटो का ये संपत्ति साम्यवाद की सिद्धांत का विचार, तो इससे लिखिएगा थोड़ा पॉइंट बढ़ जाएगा, ठीक है। आप लोग इजी में लिखिए, थोड़ा इंप्रेस होगा एग्जामिनर, ठीक है। अब पत्नियों का साम्यवाद, दूसरा पॉइंट था पत्नियों का साम्यवाद। देखिए क्या है कि प्लेटो का साम्यवाद का दूसरा रूप पत्नियों का साम्यवाद है, ठीक है। आपको बता दें पत्नियों की साम्यवादी व्यवस्था प्रतिपादन प्लेटो ने मुख्य रूप से मुख्य रूप से तीन उद्देश्यों के सिद्धांत सिद्ध करने के लिए दृष्टि किया, मतलब ये तीन उद्देश्य को सिद्ध करने के लिए पत्नियों का साम्यवाद लाए थे, ठीक है। पहला पॉइंट इनको देख सकते हैं, संरक्षक वर्ग को निजी परिवार प्रथा कुप्रथा से मुक्त करना है, मतलब संरक्षक वर्ग जो होंगे उसको अपने परिवार से मुक्त करना है और क्रूर क्रूर प्रथाओं से क्या करना, मुक्त करना है, ठीक है। ये तो पहला संपत्ति में भी था, आपको बता चुके थे। अब देखिए दूसरा पॉइंट कि प्लेटो के समय में एथेंस में प्रचलित स्त्रियों की दुर्दशा, मतलब एथेंस जो था तो वहाँ पर क्या होता था, बहुत ज़्यादा स्त्रियों पर क्या दुर्दशा करता था, तो इसलिए लाए थे। तीसरा पॉइंट है, देखिए उसने स्त्रियों की दशा सुधारने और उन्हें घर गृहस्थी की गुलामी से मुक्त करने के लिए निजी प्रथा का उन्मूलन आवश्यक समझा। मतलब जो स्त्री लोग को घर में बंद कर दिया जाता था, इस सब से दूर करने के लिए प्लेटो ने ये सब ये स्त्री का साम्यवादी प्रथा लाए थे, ठीक है। आगे देखिए इनका आलोचनाएं कौन करता था, इसका आलोचनाएं भी कौन करते, अरस्तु ही करते थे। अरस्तु ने प्लेटो के द्वारा प्रतिपादित पत्नियों के साम्यवाद को क्या किए थे, घोर आलोचना किए थे। पहला पॉइंट है किस कारण, तो इस इसे राज के अस्तित्व को खतरा बताता है, मतलब इसके राज के अस्तित्व को क्या बताता है, खतरा बताते हैं, पहला पॉइंट, ठीक है। कि घृणा व दुर्वेश की बढ़ावा देगा, मतलब घृणा भी बढ़ा देगा और अपने मन की भावनाओं के, के बढ़ा देता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट अनावश्यक सिद्धांत, ये अनावश्यक सिद्धांत इसमें इसका कोई मतलब नहीं है, अभी तक ये कहीं पर लागू भी नहीं हुआ है, ठीक है। चौथा पॉइंट कि अव्यवहारिक सिद्धांत है, ये अव्यवहारिक सिद्धांत मतलब सिद्धांत व्यवहारिक है ही नहीं, तो अव्यवहारिक सिद्धांत है। और पांचवा पॉइंट है कि यौन संबंधों की सार्वजनिकता सही नहीं है, मतलब इस सिद्धांत में कहे थे प्लेटो जी, सॉरी प्लेटो जी बोले थे कि जो मान लीजिए हम उसी उस लड़की को बोलेंगे जिस लड़की मेरे हिसाब से वो जाएंगे अपने इस लड़की के साथ, मतलब उस लड़का के साथ रहने, इस लड़का के साथ रहने, तो ये सार्वजनिकता था, ठीक है। तो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा घोर आलोचनाएं किया गया था, जो अभी तक अभी तक कोई कोई देश में अभी तक लगाया नहीं गया था, लेकिन फिर भी इस इस केवल लिखित था, ठीक है। तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा आलोचना का सामना करना पड़ा था, ठीक है। इतना सारा पॉइंट लिखिए और उसके बाद आंसर को एंड कर दीजिए, फिर देखिए आप लोग को नंबर कितना अच्छा आता है, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।